हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आज के दिन की अगर हम हमारे बाजार की बात करें राइट, तो हरे चार्ट पैटर्न में हम लोगों का बाजार देखने को मिल रहा है। हरे चार्ट पैटर्न में मतलब ऑब्वियसली कोई सुपर डुपर तेजी नहीं है, बट स्टिल बाजार मतलब सिर्फ हरे निशान में ही देखने को मिल रहा है। उतनी ही बात यहाँ पे काफ़ी है, क्योंकि हम लोगों ने कल के दिन देखा था पूरे दुनिया भर के जितने भी बाजार है उनमें लिटरली हम लोग को भूकंप देखने को यहाँ पे मिल रहा था। सो शेयर मार्केट में तो आपको पता ही है कि इतनी बड़ी एक्सट्रीमली कभी तेज़ी आती है या फिर एक्सट्रीमली गिरावट आती है तो उसके पीछे कोई ना कोई तो कारण ज़रूर यहाँ पे होता है। एंड उसी कारण के वजह से मार्केट अगर गिरता है एंड अगर उसी कारण में अगर गिरने वाले कारण में अगर कुछ अच्छी न्यूज़ आ जाती है तो हम लोग को रिवर्सल भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एक नॉर्मल सा गणित है शेयर मार्केट के हिसाब से। सो अगर हम लोग कल के दिन अमेरिकन बाजार की भी बात करें तो ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली थी, 600 पॉइंट तक अमेरिकन बाजार लुढ़का था, बट निचले स्तर से हम लोग को एक अच्छी खासी थोड़ी सी रिकवरी भी देखने को मिली। जो ओवरऑल क्लोजिंग रही अमेरिकन बाजार की वो लगभग 300 पॉइंट की गिरावट के साथ देखने को मिली। मतलब 300 पॉइंट भी बहुत बड़ा होता है, बट ओवरऑल जो 600 पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही थी, 500, 550, 600, उसके मुकाबले हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि 280 पॉइंट्स गिरना मतलब चलो ठीक है, 1% के आसपास हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो डेफिनेटली दोस्तों ये सारी चीज़ें कल के दिन भी हम लोगों ने यहाँ पे देखी थी। अमेरिकन बाजार के फ्यूचर की भी अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो कल के दिन ज़बरदस्त गिरा था, बट उसके बाद ऑलमोस्ट निचले स्तर से हम लोग को 50% रिकवरी देखने को यहाँ पे मिली थी। यही चीज़ अगर आप चाहो तो चार्ट पैटर्न के ऊपर भी देख सकते हो, अमेरिकन बाजार का फ्यूचर ही ओपन किया है, जो कि लगातार कल हम लोग को लाल कैंडल स्टिक्स यहाँ पे बने थे, बट उसके बाद हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 50% हम लोग को रिकवर होते हुए देखने को मिला है। अब ये 50% रिकवर हो गया मतलब कुछ तो उसके पीछे का रीज़न होगा। तो रीज़न क्या होगा दोस्तों, बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है, जिस चीज़ के चलते ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली है उसी में ही हम लोग को एक अच्छा डेवलपमेंट देखने को यहाँ पे मिल रहा है, इसी के चलते यहाँ पर भी रिकवरी देखने को मिली है। सो मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, यस आपने बिल्कुल सही गेस किया है, Credit Suisse के बारे में। कल का आपने पहला वीडियो देखा होगा जहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि इतनी बड़ी गिरावट की हो रही है, उसके पीछे का मैन ऑफ द मैच कौन है, Credit Suisse है। सो Credit Suisse से रिलेटेड लगातार बुरी खबरें आ रही थी, जिसके चलते पूरे शेयर मार्केट में डिस्टर्बेंस देखने को मिल रहा था। दुनिया भर की अगर हम लोग बात करें तो अभी Credit Suisse से ही रिलेटेड कुछ थोड़ी बहुत अच्छी, मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि सब कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, बट डूबते को तिनके का सहारा, तो वैसी कुछ चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है कि थोड़ा सा टेम्पररी बेसिस के ऊपर क्यों ना हो पॉजिटिव खबरें देखने को यहाँ पे मिली है। एंड इसी चीज़ के चलते अगर हम लोग अमेरिकन बाजार की बात करें तो Credit Suisse जो कि कल के दिन लगभग 25, 27, 30% टूटा था, उसकी नेट क्लोजिंग लगभग सिर्फ 13 से 14 परसेंट की गिरावट के हिसाब से देखने को मिली, निचले स्तर से रिकवरी हुई। एंड अभी अगर हम लोग स्विट्जरलैंड की मार्केट की बात करें, राइट, तो वहाँ पे जो Credit Suisse ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं लगभग 20 परसेंट, चौबीस, पच्चीस परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इतनी ज़बरदस्त पैनिक में रहने वाली कंपनी अभी आप देख सकते हैं, देखिए 26 परसेंट हो गया, तो इसमें इतना बड़ा यू टर्न क्यों आया, राइट? क्योंकि यही तो रीज़न है जिसके चलते हम लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पूरे बाजार में गिरावट आनी चाहिए थी वो नहीं आई। सो दोस्तों वही चीज़ अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। और दोस्तों जो खबर भी है ना दोस्तों, वो सिर्फ ऐसी नहीं कि न्यूज़ ही है करके, उसके अगर हम लोग बिटवीन द लाइंस भी अगर कुछ चीज़ें पढ़ने जाए, राइट, तो वो भी एक बहुत बड़ा संकेत हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जो कि मार्केट के लॉन्ग टर्म के जर्नी के लिए हम कह सकते हैं कि चलो एक थोड़ा बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। मतलब देखिए आपको सबको याद ही होगा 2008 का रिसेशन, राइट, एटलीस्ट सुना ही तो होगा आप लोगों ने कि कितना बड़ा भूकंप आया था। पूरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की अगर हम लोग बात करें, फाइनेंस सेक्टर की बात करें, पूरे विश्व में हम लोगों को डिस्टर्बेंस देखने को यहाँ पे मिला था। सो अभी की जो खबर है ना दोस्तों, वो ये एक इंडिकेशन देती है कि शायद से 2008 जैसी चीज़ें दोबारा रिपीट ना हो। मैं अगेन वर्ड यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों शायद, क्योंकि हमेशा ये जो चीज़ें रहती है ये इफ़ बट के ऊपर ही चलती है। अभी अगर हम लोग 2008 की बात करें, ठीक है, तो 2008 में क्या हुआ था, राइट? हाँ, आप यही बोलोगे लेमन ब्रदर्स से रिलेटेड वो क्राइसिस फाइनेंशियल, ठीक है, बट अगर मुझे बहुत ही आसान भाषा में अगर आपको समझाना है हिंदी में ही दो लाइन में ही, तो बेसिकली क्या हुआ था कि एक बड़ी बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हम लोग को कोलैप्स होते हुए देखने को मिली एंड किसी ने उसको बचाने की कोशिश तक नहीं की कि चलो बचा लेते हैं करके। तो हर किसी का एटीट्यूड यही था, जाने दो क्या फ़र्क पड़ता है, डूब गया तो डूब गया, राइट, मेरा पैसा तो यहाँ पे एक्स वाई जेड इसमें है, ए बी सी डूब जाता है तो मुझे क्या है, बट आपको पता ही है कैस्केडिंग इफेक्ट देखने को मिल जाता है। एंड यही सारी चीज़ें हम लोग को 2008 में देखने को यहाँ पे मिली थी कि इतनी बड़ी बैंक हम लोग को, इतना बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, सारी चीज़ें हम लोग को कोलैप्स होते हुए देखने को मिला और किसी ने बचाने की कोशिश नहीं की एंड धीमे धीमे करके सारा जो उसका इंपैक्ट है वो ग्लोबली देखने को मिला। सो यही चीज़ अभी हम लोगों को अभी दोबारा होती हुई देखने को क्या मिलेगी, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन मार्क था। बट ऐसा लग रहा है दोस्तों कि अभी 2008 जैसी चीज़ें दोबारा नहीं होगी, क्योंकि जो दुनिया के बड़े बैंक है उसको बचाने की कोशिश की जाती है। एंड उसी का डेमो अभी हम लोग को आज के दिन देखने को मिला कि कौन डूब रहा था यहाँ पे। आप सभी लोगों को पता है Credit Suisse डूब रहा था, जो कि दुनिया की इतनी बड़ी बैंक है, तो उसको यहाँ पे बचाने के लिए सामने आ चुका है ये। अभी आप बोलोगे ये क्या है, तो दोस्तों इसका नाम है swiss natioanl bank. यस दोस्तों, swiss natioanl bank आज के दिन का हम कह सकते हैं कि गिरावट ना होने के पीछे का मैन ऑफ द मैच अगर किसी को देना है तो इसी को देना है। किसको? swiss natioanl bank. ये क्या है? नीचे ही लिखा हुआ है सेंट्रल बैंक। किसकी सेंट्रल बैंक है? नाम में ही लिखा हुआ है स्विट्जरलैंड की सेंट्रल बैंक। मतलब हमारे इधर कैसे येस बैंक डूब रहा था तो आरबीआई ने एंट्री ली थी, यस, वैसी एंट्री swiss natioanl bank ने यहाँ पे ली है। अभी अगर आप मार्केट में अच्छी तरीके से घुल मिल गए हो एंड अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, बताओ क्या हुआ होगा।
एक ही चीज़ हुई होगी, कोई मतलब दिमाग के ऊपर जोर देने की ज़रूरत ही नहीं है। आप सभी लोगों को पता है कि Credit Suisse को किस चीज़ की सख्त ज़रूरत थी। ऑब्वियसली फंडिंग चाहिए किसी को भी, अगर आप किसी ग्रुप की भी बात करें, किसी कंपनी की बात करें, शेयर की बात करें, राइट, किसी भी चीज़ की बात करें, हर किसी को डूबने वाले को क्या चाहिए होता है? फंडिंग, पैसा चाहिए होता है। बिना पैसे के तो आप कुछ यहाँ पे कर ही नहीं सकते, राइट। एंड फाइनली तो swiss natioanl bank से Credit Suisse को क्या मिला होगा? ऑब्वियसली फंडिंग मिला होगा। तो यही चीज़ अगर आप सिर्फ swiss natioanl bank अगर गूगल के ऊपर सर्च भी करोगे ना, दैट्स इट, आपको यही सारे वेबसाइट देखने को मिल जाएंगे और कुछ नहीं, एक ही चीज़ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। क्या देखने को मिल जाएगा कि Credit Suisse share में हम लोग को जंप देखने को मिली because swiss natioanl bank ने लोन का अनाउंसमेंट कर दिया। लोन का अनाउंसमेंट मतलब Credit Suisse को पैसे दिया, ऑब्वियसली फुकट में थोड़ी ना देंगे, राइट। सो पैसे उनको मिल गए, बस दैट्स इट. यही तो एक सबसे बड़ा उनके लिए ऑक्सीजन था। एंड कितना मिला है? 50 बिलियन डॉलर हम लोग को मतलब यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब स्विस फ्रैंक की अगर हम लोग बात करें तो उसके हिसाब से तो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि चलो पैसे इनको यहाँ पे फाइनली यहाँ पे मिल गए। एंड यही मेन रीजन है, आप देख सकते हो, और कोई रीजन नहीं, हर जगह पे आप लोगों को यही देखने को मिलेगा, 54 बिलियन डॉलर, 54 बिलियन डॉलर, हर जगह पे यही चीज़ हम लोग को बार बार देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। कोई भी वेबसाइट अगर आप यहाँ पे ओपन करोगे या फिर अगर आप ट्विटर के ऊपर भी अगर घूम कर आ जाओगे तो आपको यही देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर हम लोग ये पढ़ लेते हैं, ये देखिए, Swiss, Switzerland national bank to provide liquidity to Credit Suisse against collateral. मतलब फाइनली ये जो शब्द है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। लिक्विडिटी उनको चाहिए थी तो उनको मिल गया। तो चलिए उनका जो टेंशन था कि वो डूब जाएंगे करके, तो वो तो फिलहाल टेम्पररी बेसिस के हिसाब से तो एटलीस्ट हम कह सकते हैं कि यहाँ पे बच चुके हैं। अगर हम लोग 54 बिलियन डॉलर को इंडियन रुपी में भी अगर तब्दील करके बोले तो लगभग लगभग हम कह सकते हैं साढ़े चार लाख करोड़ रुपया Credit Suisse को यहाँ पे दे दिया जा चुका है सेंट्रल बैंक के थ्रू। तो चलिए फाइनली हम लोगों को जो मतलब क्राइसिस देखने को मिल रहा था वो टेम्पररी बेसिस के ऊपर हॉल्ट होते हुए देखने को मिला है। एंड यही तो रीज़न है जिसके चलते Credit Suisse का शेयर हम लोग को निचले स्तर से 25-24% में रिफ्रेश कर लूँ तो थोड़ा सा अभी हम लोग को प्रॉपरली डेटा देखने को मिलेगा। ये देखिए 25% ही है, तो वो हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो यही रीज़न है दोस्तों जिसके चलते हम कह सकते हैं कि आज के दिन इतनी बड़ी गिरावट यहाँ पे देखने को नहीं। वैसे देखा गया तो ये जो खबर है ना लेट नाइट यहाँ पे सामने आई थी, जो अमेरिकन बाजार में जो रिकवरी देखने को मिली थी, यही था कि शायद से स्विट्जरलैंड का सेंट्रल बैंक इसमें एंट्री करने की कोशिश कर रहा है। एंड फाइनली अभी इस खबर के ऊपर बोलते हैं ना मोहर लग जाना, वो चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो बस यही एक मेन कारण था जिसके चलते आज के दिन अगर आप थोड़ा सा दुनिया भर के बाजार भी देखेंगे, यूरोपियन मार्केट खास करके यहाँ पे ज़बरदस्त गिरावट कल देखने को मिली थी। तो हम कह सकते हैं कि चलिए थोड़ा बहुत तो हरा चार्ट पैटर्न देखने को यहाँ पे मिल रहा है। फुटसी की बात करें तो एक परसेंट के आसपास रिकवरी, थोड़ा तो रिकवरी यहाँ पे एक्सपेक्ट की जाएगी। अ, अगर हम लोग, अ, फ्रांस के बाजार की बात करें तो वहाँ पर भी लगभग एक परसेंट के आसपास की फिलहाल तो रिकवरी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इसी चीज़ के चलते हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो ओवरऑल परफॉर्मेंस था आज के दिन का nifty 50 का, वो ओके ओके हम लोग को देखने को मिला। हरा रंग देखने को मिला उतना ही यहाँ पे काफ़ी है। नो डाउट अभी भी हम कह सकते हैं कि प्रेशर वाली सिचुएशन है, सत्रह हज़ार के हम लोग नीचे ही फिलहाल तो देखने को मिल रहा है, क्योंकि अभी भी अगर देखा गया, देखिए Credit Suisse तो ये बीच में ही आ गया। एक्चुअल में जो चैप्टर था वो पूरा फोकस दुनिया का कहाँ पे था? अमेरिकन बाजार पे था, क्योंकि अमेरिकन बाजार में भी बैंक्स कोलैप्स हो रहे हैं एंड वो प्रॉब्लम अभी तक सॉर्ट आउट नहीं हुआ है, वहाँ पे प्रॉब्लम अभी भी है। हाँ, नो डाउट वहाँ पे जो बैंक्स कोलैप्स हो रहे हैं वो छोटे साइज के बैंक्स कोलैप्स हो रहे हैं, बट स्टिल हर एक बैंक की अगर हम लोग कैस्केडिंग इफेक्ट की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं जो एसवीबी की भी अगर हम लोग बात करें, राइट, तो वो खुद डूबा तो कितने बाकी छोटे बैंक्स को ले डूब रहा है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, और कितने सारे स्टार्टअप को खतरे में डाल चुका है ये भी हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं। सो डेफिनेटली वापस अभी दुनिया का फोकस Credit Suisse को जो पैसा मिल रहा चाहिए था वो तो उनको मिल गया है, तो अभी वापस फोकस किधर चला जाएगा? अभी अमेरिकन बाजार के ऊपर चला जाएगा। मतलब हम बेसिकली कह सकते हैं कि पॉवेल जी के ऊपर ही वापस सभी लोगों की निगाह यहाँ पे आ जाएगी कि अभी आने वाले समय में अभी क्या करेंगे। अभी देखा गया तो 21-22 को जो एफओएमसी की बैठक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। बहुत सारे इफ़ बट चीज़ें सामने आ रही है कि रेट हाइक करेंगे तो 25 ही करेंगे, शायद से रेट हाइक नहीं करेंगे, कुछ तो ये भी सामने खबरें आ रही है कि शायद से रेट भी कट कर दे करके, ऐसे मल्टीपल चीज़ें यहाँ पे सामने आ रही है। इसके ऊपर भी मैं अलग से डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि मुझे क्या लगता है कि वो एग्जैक्टली क्या चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं एंड सबसे सेफ ऑप्शन कौन सा रहेगा, राइट। सो इसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो आ जाएगा। तो बेसिकली बताने का मकसद क्या है कि अभी वापस पूरे दुनिया भर का जो फोकस है वो अमेरिकन बाजार के ऊपर कमबैक होते हुए देखने को मिलेगा। Credit Suisse ने बीच में जो चैप्टर ओपन किया था वो वहाँ की जो सेंट्रल बैंक थी, राइट, उन्होंने टेम्पररी बेस के ऊपर क्लोज यहाँ पे कर दिया है, राइट। तो इसी प्रकार से हम लोग को बाजार में सारी चीज़ें होती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है, जिसका रिएक्शन आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो। सो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे कवर हो चुके हैं। आज के दिन जो यहाँ पे शेयर खरीदने के मंसूबे से आए थे कि अच्छा खासा मार्केट गिरेगा, अच्छे खासे शेयर खरीदने का मौका मिलेगा, तो जो मंसूबे थे वो तो हम कह सकते हैं स्विट्जरलैंड की सेंट्रल बैंक ने तो मतलब खराबी कर दिया, हमें ऐसा बोल सकते हैं। बट कोई बात नहीं, मार्केट है दोस्तों, मार्केट में कितनी सारी चीज़ें चलती रहती है। अभी आज के दिन सोने से पहले ही कितनी सारी खबरें आ जाएंगी, राइट। एंड फिलहाल ओवरऑल जो बाजार का स्ट्रक्चर ही है वो थोड़ा सा टेंस वाला ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब कितनी भी पॉजिटिव न्यूज़ लेकर आ जाओ तो जो रिकवरी रहेगी ना इतनी ज़्यादा नहीं है, बट अगर छोटी सी नेगेटिव न्यूज़ लेके आओ वो ज़बरदस्त पैनिक यहाँ पे क्रिएट यहाँ पे करवा सकती है। तो देख लेते अभी पूरा फोकस, जैसे मैंने कहा कि एफओएमसी की बैठक America की central bank Federal Reserve Powell ji के ऊपर ही रहने वाला है कि वो अभी आने वाले समय में यहाँ पे क्या करते करके। वैसे तो देखा गया तो उनके ऊपर बहुत ज़बरदस्त प्रेशर रहेगा, पॉलिटिकली भी ज़बरदस्त प्रेशर रहेगा कि ये सारी चीज़ें मैनेज करने का काम उन्हीं का होता है, राइट। एंड अगर वो अगर फेल हो गए तो आपने देखा कि बाइडन को आके इन सारी चीज़ों से रिलेटेड बातें यहाँ पे करनी पड़ी है, तो गजब का प्रेशर उनके ऊपर रहेगा। तो शायद से इस वक्त का जो मतलब हम कह सकते हैं कि जो एफओएमसी की जो बैठक रहेगी, फेड का जो फैसला रहेगा, वो सबको सरप्राइज भी यहाँ पे शायद से कर सकता है। तो ठीक है, इफ बट वाली बातें हैं, जब होगा तभी हम लोग इसको देख लेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं है, ट्वेंटी सेकेंड को ही इससे रिलेटेड आउटकम यहाँ पे आ जाएगा। सो, फिलहाल तो इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।